हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आपका इस चैनल Technical Blog में। इस समय जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये शख्स एक आईआरएस ऑफिसर हैं, इनका नाम है देव प्र-, देव प्रकाश मीणा जी और ये राजस्थान के दौसा के रहने वाले हैं, दौसा ज़िले के। इन्होंने एक ट्वीट किया है और सोचने वाली बात है कि अगर एक आईआरएस ऑफिसर ट्वीट कर रहा है तो कहीं ना कहीं ये बात खटकती है कि भाई पेपर लीक का जो मामला है हर स्टेट से आता है, चाहे राजस्थान हो, पंजाब हो, हरियाणा हो, कोई भी स्टेट हो, बिहार हो, तो सुनने में आता है कि पेपर लीक हो गया। लेकिन एक आईआरएस ऑफिसर अगर ट्वीट कर रहा है कि सर इस पर ध्यान दीजिए, पेपर लीक हो रहा है, तो आइए देखिए इन्होंने ट्वीट क्या किया है कि मेरे पास अभ्यर्थियों के रोज़ फ़ोन आते हैं। अशोक गहलोत जी, इन्होंने जो है राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी को इन्होंने टैग करते हुए ये ट्वीट किया है, जी आप कहें तो कॉल रिकॉर्ड कर लूँ, जेईएन का एग्जाम के पेपर में 15 से 20 लाख रुपए में बेचे जा रहे हैं, दलाल छात्रों से संपर्क कर रहे हैं, सिविल वाला पेपर, यानी आप स्पेशली जो परसों नरसों पेपर होने वाला 6 तारीख को, 6 दिसंबर को है, उसकी ज़्यादा चर्चा है क्योंकि पोस्टें उसमें ज़्यादा हैं। होनहार मेहनती बच्चों में भारी निराशा है। तो ये ट्वीट कहीं ना कहीं बहुत बड़ा मुद्दा है कि कभी भी किसी भी स्टेट का पेपर आता है तो वहाँ इस तरीके की न्यूज़ आती है कि 15 से 20 लाख रुपए में जेईएन के पेपर बिक रहे हैं। यानी जो बच्चा तैयारी कर रहा है, 2016 में डब्ल्यूआरडी की वैकेंसी आई थी, तब से Rajasthan JEN की कोई वैकेंसी नहीं आई। 2019-20 में ये वैकेंसी आई हुई है और इस तरीके से आप देख रहे हैं न्यूज़ आ रही है। तो ये बहुत सोचने वाली बात है कि इतने दिन से तैयारी हम करते हैं, तैयारी करने के बाद जब एग्ज़ाम देने की बारी आती है तो कोई पैसा देकर और सीट लेके चला जाता है। तो ये बहुत गलत हो रहा है हम लोगों के साथ। अगर ये न्यूज़ सही है तो ये बहुत, मतलब बहुत समझ लीजिए कि बहुत गलत बात है। मैं कुछ यहाँ कह नहीं सकता क्योंकि इस तरीके के लोग मतलब कि पैसा देकर सीट खरीद लें। और यहाँ पर आप देखेंगे, प्रूफ भी देखेंगे कि लगभग 151.9 के, यानी लगभग इनके 1.5 लाख से भी ज़्यादा फॉलोअर हैं। तो मैं भी ये अकाउंट सही है और आप जाकर चेक कर सकते हैं। ये इस समय गुजरात में आईआरएस ऑफिसर हैं, यानी इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज में हैं और ये आईआरएस ऑफिसर हैं। अब ये सोचिए एक आईएएस रैंक का अधिकारी इस तरीके के ट्वीट कर रहा है तो हो सकता है कहीं ना कहीं से न्यूज़ आई होगी इनके पास, तब इन्होंने ये बात कही है। और ये क-, पहले भी कई चीज़ों में जो है आ चुके हैं विवादों में। विवादों में क्या बोलें, मतलब जो सच्चाई बोलता है वो विवादों में ही वो शख्स आता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इन्होंने इस तरीके की जो है ट्वीट किया था, तो मैंने सोचा इस पर आप लोगों को एक जानकारी दे दूं। आप लोगों को मैं एक नंबर दे रहा हूं, अगर आपको इस तरीके की कोई भी नज़र आए, इस तरीके की कोई चीज़, तो आप उस पर कॉल करके शिकायत कर सकते हैं।
एक मिनट रुक जाइए, मैं उस वो नंबर दे रहा हूँ आपको। और हाँ, ये आप सामने देख रहे हैं स्क्रीन पर अशोक कुमार राठौर, ये A D G P, A T S and S O G हैं, ये इनके नंबर हैं। अगर आपको कोई भी मतलब ऐसा सख्त सस्पेक्ट नज़र आता है या पेपर वगैरह कहीं से अगर आपको इस तरीके की कोई भी चीज़ नज़र आती है तो बोर्ड द्वारा आयोजित आयोज जेईएन भर्ती से संबंधित पेपर लीक की खबर की शिकायत ATS SOG helpline number पर करें। तो आप इस पर शिकायत कर सकते हैं कि हाँ सर इस तरीके की बात है, यहाँ इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं। क्योंकि जो जो बंदा मेहनत कर, मैं मेहनत कर रहा हूँ, चार सालों से मेहनत कर रहा हूँ Rajasthan JEN के लिए, स्टेट की वैकेंसी डब्ल्यू आर डी की 2016 में आई थी, उसके बाद वैकेंसी नहीं है। मैं मेहनत कर रहा हूँ, अगर मेरी सीट कोई और ले गया तो सोचिए अब उसके बाद मेरे पास कौन सा ऑप्शन बचा है। सस्ती भी सीट नहीं निकालता, कितनी सीटें निकालता है। पिछले बार लगभग सत्रह अठारह सौ सीट आई थी, इस बार लगभग सात सौ आठ सौ सीटें आने वाली, दो हज़ार उन्नीस में सात सौ से आठ सौ सीटें हैं। अब पता नहीं लास्ट में हो सकता है सीट डिक्रीज या इंक्रीज कर दें। अब इतनी सीटों में होगा या नहीं, पूरे इंडिया से लोग अप्लाई करते हैं। स्टेट की वैकेंसी में यही ज़्यादा फ़ायदा है कि कंपटीशन कम रहता है, काफ़ी सारे लोग इसमें सेपरेटली है, डिप्लोमा के अलग बच्चे बैठेंगे, डिग्री के अलग, अपनी योग्यता के अनुसार सब जो है अलग-अलग एग्जाम होगा उनका और अलग-अलग उनको नौकरी मिलेगी। लेकिन यहाँ पर अगर इस तरीके की खबरें आ रहे हैं तो बहुत दुख वाली बात है। तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, नीचे नंबर ये जो लिखा हुआ है ये A D G P, A T S और एस ओ जी हैं एंड एस ओ जी हैं, तो इन दोनों नंबरों पर आप संपर्क कर सकते हैं, शिकायत उनसे कर सकते हैं इससे रिलेटेड। तो यही चीज़ न्यूज़ थी, इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, क्योंकि छः तारीख को आप लोगों का पेपर है। अब देखते हैं क्या होता है, आप लोग पेपर देने ज़रूर जाइएगा। Okay, thank you.